हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों आज हम DElEd 3rd semester Hindi विषय का शिक्षण देखेंगे और दोस्तों इसमें हम लोग हिंदी विषय में सबसे पहले अध्याय जो था आपका कवियों एवं लेखकों का सामान्य परिचय, जिसमें कवियों का परिचय हम देख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कबीरदास, सूरदास और तुलसीदास, बिहारी, मैथिली शरणगुप्त, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, जयशंकर प्रसाद, बालकृष्ण शर्मा नवीन तक हम लोगों ने देख लिया है। तो आज हम देखेंगे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के विषय में। तो चलिए देखते हैं दोस्तों। यहाँ पर हम देखें महाकवि पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म विक्रमी संवत उन्नीस सौ तिरपन की वसंत पंचमी को महिषादल नामक स्थान पर हुआ था। क्लियर? तो यहाँ पर दोस्तों आपको याद रखना है क्या, बसंत पंचमी को महिषादल नामक स्थान पर विक्रमी संवत उन्नीस सौ तिरपन को। क्लियर? अब यहाँ पर देखिए, अगर हम देखें यहाँ पर सन की बात देख लें, ये तो आपका संवत है। सन में अगर हम देखें तो इनका जन्म 21 फरवरी अठारह सौ छियानवे ईस्वी मेदिनीपुर बंगाल में हुआ था इनका जन्म। क्लियर? यहाँ पर देखेंगे जो महिषादल नामक स्थान है वो मेदिनीपुर से ही संबंधित है। आगे हम देखें इनकी मृत्यु कब हुई थी। दोस्तों इनकी मृत्यु हुई थी 15 अक्टूबर 1961 को प्रयाग। इनकी, इनकी मृत्यु कब हुई? इनकी मृत्यु हुई थी 15 अक्टूबर 1961 में और जन्म हुआ था 21 फरवरी अठारह सौ छियानवे में। क्लियर? तो दोस्तों हिंदी के छायावादी कवियों में से एक माने जाते हैं ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। और जन्म के तीन वर्ष पश्चात ही इनकी माता का देहांत हो गया था। और निराला जी की शिक्षा दीक्षा तो अधिक नहीं हो सकी, पर उन्होंने घर पर ही अंग्रेजी, बंगला और संस्कृत का अच्छा अध्ययन कर लिया। तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने कौन-कौन से भाषा का ज्ञान प्राप्त किया था? अंग्रेजी, बंगला और संस्कृत। क्लियर? और दोस्तों अगर हम बात करें तो निराला जी के पिता श्री राम सहाय त्रिपाठी उत्तर प्रदेश के अंतर्गत उन्नाव जिले के गढ़कोल नामक गांव के रहने वाले थे। तो दोस्तों इनके पिताजी कहाँ के रहने वाले थे? गढ़कोल, उत्तर प्रदेश में उन्नाव जिले में एक गढ़कोल नामक गांव है, वहीं के रहने वाले थे। और ये महिषादल राज्य में नौकरी करने के कारण बंगाल में रहने लगे थे। क्लियर? तो इनका मूल स्थान कहाँ का है? इनके पिताजी कहाँ रहते थे? उत्तर प्रदेश में। इनका जो मूल स्थान था वो उत्तर प्रदेश था, लेकिन नौकरी करने की वजह से महिषादल राज्य में वो बंगाल में रहने लगे थे। क्लियर? अब आगे बात करें हम दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें तो निराला जी के जन्म के तीन वर्ष पश्चात ही उनकी माता का देहांत हो गया और निराला जी की शिक्षा दीक्षा तो अधिक नहीं हो सकी, पर उन्होंने घर पर अंग्रेजी, बंगला और संस्कृत का अच्छा अध्ययन किया। क्लियर? और दोस्तों, अगर हम बात करें इनके विवाह की तो इनका विवाह तेरह वर्ष की अल्पायु में ही हो गया था। और दोस्तों, जब ये युवा अवस्था में प्रवेश किए, यानी कि जब वो यंग हुए, तो उसी समय इनके पिताजी का निधन हो गया। और दोस्तों, इनकी पत्नी, इनके चाचा, इनके भाई, इन सब का निधन इन्फ्लुएंजा नामक बीमारी की वजह से हो गया। क्लियर? अब देखिए यहाँ पर जब इनके फैमिली में इतने मेंबर का निधन हो गया तो निराला जी के अपरिपक्व कंधों पर अपने चार भतीजों और अपने एक लड़के और लड़की के पालन पोषण का भार आ पड़ा। तो दोस्तों, इनके जो भतीजे थे, इनके चार भतीजों की भी जिम्मेदारी इनके ऊपर थी और इनके एक लड़के की जिम्मेदारी और इनके एक लड़की की जिम्मेदारी भी इनके ऊपर थी, उनके भरण पोषण की। और निराला जी बंगाल छोड़कर इलाहाबाद चले आए। तो अब वो बंगाल से इलाहाबाद आ जाते हैं और जहाँ पर उनकी पुत्री सरोज का भी देहांत हो जाता है। और इस प्रकार निराला जी को जीवन भर पीड़ा और कष्ट का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, जितने भी हम लोग महान या जितने भी इस तरह के कवि या लेखक देखते हैं जहाँ पर उनकी कृतियों को लोग याद करते हैं, तो उन कृतियों के पीछे कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा संघर्ष, बहुत ही ज़्यादा त्याग छिपा रहता है। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं हमें इनके जीवन से ये शिक्षा मिलती है कि हमें भी अपने जीवन में कभी भी मुश्किलों से घबराना नहीं है, संघर्ष करते रहना, अपने आप को दृढ़ संकल्प रख के जो हमें कार्य करना है वो करना है। क्लियर? तो यहाँ पर हम बात करें तो इनके घर में एक जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी सारी की सारी इनके ऊपर थी और जब वो इलाहाबाद आते हैं तो उनकी पुत्री का देहांत हो जाता है और इस प्रकार निराला जी को जीवन भर पीड़ा और कष्ट का सामना करना पड़ता है। और दोस्तों, अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम देखें आर्थिक विपन्नता के कारण और असाध्य रोगों से जूझते हुए 15 अक्टूबर 1961 को इस महाप्रण के प्राणों का अवसान हो गया। तो दोस्तों, एक तरह से यहाँ पर हम बात करें तो 15 अक्टूबर को 1961 को इनका भी निधन हो जाता है। असाध्य रोगों से एक तरह से यहाँ पर हम बात करें आर्थिक स्थिति भी अच्छी नहीं रह गई थी और इनको रोगों ने भी घेर लिया था। तो इस तरह से असाध्य रोगों की वजह से इनकी मृत्यु हो जाती है। कब होती है इनकी मृत्यु? 15 अक्टूबर 1961 को। और इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था, यहाँ पर हमने देखा है, यहाँ पर इनका जन्म हुआ था 21 फरवरी अठारह सौ छियानवे में और मृत्यु होती है 15 अक्टूबर 1961 को। क्लियर? अब हम चलते हैं आगे।
इनकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं? तो दोस्तों इनकी प्रमुख रचनाएं अधिकतर पूछता है। काव्य कौन-कौन सी हैं? अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, अणिमा, बेला, अर्चना, आराधना, गीत कुंज, नए पत्ते। तो दोस्तों कहीं पर नए नए पत्ते लिखा है, कहीं नए पत्ते, तो आप यहाँ पे समझिए नए पत्ते। और दोस्तों यहाँ पर सबसे जो महत्वपूर्ण है वो है परिमल, अनामिका और कुकुरमुत्ता। ये सारी रचनाएं इनकी बहुत पूछी जाती हैं। अब हम चलते हैं यहाँ पर इनके उपन्यास के विषय में। तो दोस्तों उपन्यास है आप इनका अप्सरा, अलका, निरुपमा, चोटी की पकड़ और काले कारनामे। क्लियर। और कहानी संग्रह की हम बात करें तो कहानी संग्रह में लिली, सखी, सुकुल की बीबी और चतुरी चमार, ये कहानी संग्रह है इनके। और प्रमुख छायावादी कवियों की दोस्तों कभी-कभी पूछता ना प्रमुख छायावादी कवि कौन-कौन से हैं वन वर्ड्स वाले क्वेश्चन में या बहुविकल्पी में, तो आपको यहाँ पर मैं आपको ये बता दे रही हूँ कि आप यहाँ पे याद कर लीजिए प्रमुख छायावादी कवि प्रसाद पंत निराला और महादेवी वर्मा। प्रसाद पंत निराला महादेवी वर्मा, इस तरह से याद कर लेंगे, प्रसाद पंत निराला महादेवी वर्मा। तो प्रसाद जयशंकर प्रसाद पंत, सुमित्रा नंदन पंत निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा, ये प्रमुख छायावादी कवि हैं। क्लियर। तो अब हम चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट कवि की तरफ। दोस्तों आज नेक्स्ट कवि है महादेवी वर्मा। तो दोस्तों महादेवी वर्मा के विषय में हम लोग देखते हैं। रहस्यमय गीतों की अमर गायिका, आधुनिक युग की मीरा श्रीमती महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 में फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे आधुनिक युग की मीरा भी इनको कहा जाता है, ये आप ध्यान रखिएगा, इसलिए मैंने सेंटेंस में यूज किया है। और दोस्तों इनका जन्म कहाँ हुआ था? 1907 में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में। क्लियर, इतना आपको याद करना। आगे हम चलें, इनके पिताजी का नाम श्री गोविंद वर्मा भागलपुर के एक कॉलेज में प्रधानाचार्य थे। क्लियर। और इनकी माता हेमरानी वर्मा हिंदी की विदुषी और धार्मिक स्वभाव की थी, यानी कि हिंदी विदुषी मतलब होता है विद्वान। इनकी माता जो थी वो विद्वान थी, एक तरह से विद्वान का ही स्त्रीलिंग होता है विदुषी। क्लियर। तो एक तरह से उनके अंदर हिंदी में विद्वता थी। आगे हम बात करें तो महादेवी ने प्रारंभिक शिक्षा मध्य प्रदेश में इंदौर से प्राप्त कर उच्च शिक्षा इलाहाबाद से पूर्ण की थी। तो दोस्तों इनकी प्रारंभिक शिक्षा कहाँ से हुई थी? मध्य प्रदेश में इंदौर से और उच्च शिक्षा इलाहाबाद से। क्लियर? आगे हम चलें तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय से संस्कृत में एमए करने के बाद प्रयाग महिला विद्यापीठ की प्रधानाचार्य नियुक्त हुई थी ये। क्लियर? और इलाहाबाद से प्रकाशित होने वाले चांद मासिक पत्रिका का सम, की ये संपादिका भी रही हैं। क्लियर? तो यहाँ पर आपको चांद मासिक पत्रिका किससे संबंधित हो गई? ये संबंधित हो गई महादेवी वर्मा से। और ये कहाँ से प्रकाशित होती थी? ये इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी। तो दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन पुटअप होता है कि चांद मासिक पत्रिका किससे संबंधित है और ये कहाँ से प्रकाशित होती थी। क्लियर? अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करें इनके विषय में, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए 11 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को आपका निधन हो गया। तो दोस्तों यहाँ पर 1907 में इनका जन्म होता है और सतासी में इनकी मृत्यु हो जाती है। और दोस्तों यहाँ पर हम बात करें इनके और भी जो भी इन्होंने उपाधि ग्रहण की और जो भी इन्हें सम्मान दिया गया, यहाँ पर देखिए कुमायूं विश्वविद्यालय से आपको डीलिट की उपाधि से सम्मानित किया गया और राष्ट्रपति ने आपको पद्मश्री की उपाधि भी प्रदान की। तो दोस्तों कुमायूं विश्वविद्यालय से इनको क्या मिला था? डीलिट की उपाधि मिली थी और राष्ट्रपति ने इनको पद्मश्री से भी विभूषित किया। आगे हम देखें और दोस्तों अगर हम बात करें चूंकि ये यूपी से संबंधित थे तो यूपी सरकार ने भी इन्हें सम्मानित किया था भारत भारती पुरस्कार से। क्लियर? भारत भारती पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इन्हें। और साम्य नामक कृति पर आपको साहित्य अकादमी द्वारा भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी विभूषित किया गया। तो दोस्तों किस नामक, किस कृति की वजह से? साम्य नामक कृति की वजह से आपको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य अकादमी द्वारा इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया। क्लियर? दोस्तों अब हम देखते हैं इनकी रचनाओं के विषय में। इनकी रचनाएं हैं कविता संग्रह निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्य गीत, यामा तथा दीपशिखा। तो दोस्तों इनमें देखिए निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्य गीत, यामा, दीपशिखा, ये सारी इनकी प्रमुख कविता संग्रह और ये सारा पूछता है। आगे हम देखें तो गद्य रचनाओं में इनकी अतीत के चलचित्र, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्मृति की रेखाएं, ये भी, श्रृंखला की कड़ियां, ये सब, और हिंदी विवेचनात्मक गद्य। दोस्तों महादेवी जी को आधुनिक युग की हिंदी कवित्रियों में सर्वोच्च स्थान प्राप्त है और इन्हें आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। क्लियर? तो ये सारी चीजें एक बार हम फिर से रिवीजन कर लेते हैं पूरा। दोस्तों आज हमने क्या क्या पढ़ा? आज हमने पढ़ा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के विषय में और महादेवी जी, महादेवी वर्मा जी के विषय में। तो दोस्तों सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था 21 फरवरी अठारह ईस्वी में मेदिनीपुर, बंगाल में। तो दोस्तों इसके पहले हम लोगों ने देखा था कि इनके पिताजी राम सहाय त्रिपाठी उत्तर प्रदेश के अंतर्गत उन्नाव जिले के गढ़कोल नामक गांव के रहने वाले थे और पर वे महिषादल राज्य में नौकरी करने के कारण बंगाल में रहने लगे थे। क्लियर? अब आपको क्लियर हो गया होगा कि इन ये इलाहाबाद में बाद में आ जाते हैं, आगे हम देखेंगे तो इसके पहले हम लोगों ने देखा ही। और दोस्तों इनकी मृत्यु हो जाती है पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ को प्रयाग में। क्लियर? आपको इसके पहले हमने बताया कि ये छायावादी कवियों में से एक हैं और इनके जन्म के पश्चात इनकी माता का देहांत हो जाता है। उसके बाद जब ये युवा अवस्था में होते हैं तो इनके पिता का देहांत हो जाता है। फिर उसके बाद इनकी जो शिक्षा दीक्षा रहती है बहुत अच्छे ढंग से नहीं हो पाती है, फिर भी ये घर पर स्वाध्याय के माध्यम से ही अंग्रेजी, बंगला और संस्कृत का अच्छा अध्ययन कर लेते हैं। और उसके बाद यहाँ पर हम देखें तो उनके पत्नी, चाचा और भाई की मृत्यु हो जाती है इन्फ्लुएंजा बीमारी की वजह से। और दोस्तों उसके बाद ये अपने चार भतीजों और अपने पुत्र पुत्री के साथ इलाहाबाद में शिफ्ट होते हैं और वहाँ पर उनकी पुत्री का निधन हो जाता है। और यहाँ पर हम देखें और आर्थिक विपन्नता के कारण असाध्य रोगों से जूझते हुए पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ को इन, इनका भी निधन हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें हमने देखी और इनकी प्रमुख रचनाएं क्या क्या हैं? अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास, कुकरमुत्ता, अड़िमा, बेला, अर्चना, आराधना, गीत कुंज, नए पत्ते। और उसके बाद उपन्यास की बात करें तो अप्सरा, अलका, निरुपमा, चोटी की पकड़, काले कारनामे। और कहानी संग्रह की बात करें तो लिली, सखी, सुकुल की बीबी और चतुरी चमार, ये इनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। और दोस्तों यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण जो पूछता है आपके एग्जाम में कि प्रमुख छायावादी कवि कौन कौन है, तो प्रसाद पंत निराला, महादेवी वर्मा, जिसमें जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा का नाम प्रमुख है। अब लेते हैं यहाँ पे फिर से एक बार महादेवी वर्मा के विषय में। तो रहस्यमय गीतों की अमर गायिका, आधुनिक युग की मीरा, श्रीमती महादेवी वर्मा का जन्म सन उन्नीस सौ सात में फर्रुखाबाद यानी कि उत्तर प्रदेश में हुआ था। और इनके पिताजी श्री गोविंद प्रसाद वर्मा भागलपुर के एक कॉलेज में प्रधानाचार्य थे। और माताजी की बात करें तो श्रीमती हेमरानी वर्मा हिंदी की विदुषी और धार्मिक स्वभाव की थी महिला। और दोस्तों अगर हम बात करें, महादेवी ने प्रारंभिक शिक्षा मध्य प्रदेश में इंदौर से प्राप्त की थी और उच्च शिक्षा के लिए इलाहाबाद गई और इलाहाबाद विश्वविद्यालय से इन्होंने संस्कृत से एमए किया और उसके बाद इन्होंने प्रयाग में महिला विद्यापीठ की प्रधानाचार्य नियुक्त हो जाती हैं। और दोस्तों इलाहाबाद से प्रकाशित होने वाले चांद पत्रिका यानी कि मासिक पत्रिका का इन्होंने संपादन भी किया, यानी कि ये संपादिका रही। और ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ सतासी में इनका निधन हो जाता है। इनका जन्म कब हुआ था? उन्नीस सौ सात में और मृत्यु कब हुई? उन्नीस सौ सतासी में। क्लियर? और कुमाऊं विश्वविद्यालय ने इनको DElEd की उपाधि से सम्मानित किया था और राष्ट्रपति ने इनको पद्मश्री से यानी कि पद्मश्री उपाधि है इससे सम्मानित किया। और दोस्तों अगर हम बात करें यूपी सरकार की तो यूपी सरकार ने भारत भारती पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया। साहित्य अकादमी द्वारा भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति के लिए गया था? सौम्य नामक कृति की वजह से इनको साहित्य अकादमी द्वारा भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया। और दोस्तों रचनाओं की, इनकी जो रचनाएं हैं इसकी बात करें तो कविता संग्रह में हम देखेंगे निहार, रश्मि, नीरजा, शांति गीत, यामा तथा दीपशिखा। क्लियर, ये इनकी प्रमुख रचनाएं और ये सबकी सब इंपॉर्टेंट हैं। और दोस्तों हम बात करें तो यहाँ पर गद्य रचनाओं की, तो अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, श्रृंखला की कड़ियाँ और हिंदी विवेचनात्मक गद्य। क्लियर, ये सारी चीज़ें हमने देखी थी। और दोस्तों अगर हम बात करें महादेवी जी को आधुनिक युग की हिंदी कवित्रियों में सर्वोच्च स्थान प्राप्त है, इन्हें आधुनिक युग की मीरा भी कहा जाता है। तो ये था आज का आपका क्लास। आशा करती हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको पसंद आई होंगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है। दोस्तों यहाँ पर आपको इन सारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले, इसके लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही इन सारे वीडियोज़ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी और TargetTeacherJob टेलीग्राम चैनल पर इस नाम से आपको ये सारे लिंक अवेलेबल हैं। तो आपको जहां भी सुविधा हो आप वहां से अपनी स्टडी करिए। इसी तरह से आप अपनी मेहनत करिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए thank you so much. जय हिंद।